हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to CrazyGkTrick। देखिए, Maths की सीरीज़ हमारी चल रही है, इसमें हमने मिक्सचर पढ़ा, ratio PROPORTION के हमने तीन बेसिक कंसेप्ट वीडियोस देखे हैं। आज ये चौथा सेशन है जो कि होने वाला है प्रैक्टिस सेशन। तो देखिए आज के सेशन में खास क्या है, पिछले तीन वीडियोस में हमने जो कुछ भी पढ़ा है आज इस प्रैक्टिस सेशन में हम उसको लगाएंगे। आज के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और इनको बनाने के बाद हम देखेंगे कि हमने जो कुछ भी पढ़ा है वो हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से कितना रेलेवेंट है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं आज का सेशन। हमारा पहला क्वेश्चन 2016 NTPC का है। देखिए, बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि सर रेलवे के क्वेश्चंस भी लीजिए, तो आज मैंने काफ़ी कुछ रेलवे के क्वेश्चंस भी लिए हैं, तो थोड़ा ध्यान से देखते चलिएगा। क्वेश्चन क्या बोला है, ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई का पाँच बटा आठ हिस्सा है, बी व ए की ऊंचाई का अनुपात ज्ञात करें। देखिए जो लिखा है उसे मैं मैथमेटिकली लिखूं तो मुझे पता चलेगा ए कितना है। ए है बी का पाँच बटा आठ, है ना। तो यहां से मैं ए बटा बी तो बहुत इजीली निकाल सकता हूं। कितना आएगा ए बटा बी, पाँच बटा आठ। पर क्या ये मेरा आंसर है? नहीं, मुझसे पूछा गया है बी और ए का अनुपात, यानी बेसिकली मुझे चाहिए था बी बटा ए। तो बी बटा ए कितना होगा, अगर मैं इसको जस्ट पलट दूं तो ये आठ बटा पाँच हो जाता है, यानी option D will be a right answer. बहुत ही इजी क्वेश्चन था NTPC 2016। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ए का दो तिहाई बी के चार पाँच के बराबर है। अब ये चार पाँच क्या है इसको समझ लें, चार बटा पाँच है बेसिकली वो। ए अनुपात बी निकालना है। एमपीएसआई 2017 का सवाल, क्वेश्चन को लिख लेते हैं। ए का दो तिहाई यानी दो बटा तीन किसके बराबर है, बी के चार बटे पाँच के बराबर है। तो अब यहाँ पर मुझे ए और बी का अनुपात निकालना है, तो ए बटा बी कितना आएगा, देखिए ए बटा बी, अगर मैं तीन को इधर ले जाऊं और दो को इधर ले जाऊं तो ये हो जाएगा चार तिया बारह और पाँच दूनी दस। यहाँ से RATIO निकाल सकता हूं मैं छः बटा पाँच, यानी मेरा आंसर होगा छः अनुपात पाँच, ऑप्शन बी। अगर इस क्वेश्चन में मुझसे बी अनुपात ए पूछता तब मेरा आंसर पाँच छः होता, ना कि छः पाँच। तो क्वेश्चन में इस बात का ध्यान रखेंगे कि ए बी पूछा है या बी ए पूछा है, दोनों में आंसर पलट जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल 2017 एमपीएसआई का है। ए अनुपात बी दिया है, ए अनुपात सी दिया है, ए अनुपात बी अनुपात सी पूछा है। देखिए यहाँ पर दिया क्या है, ए बी और ए सी।
मैंने आपको ट्रिक क्या बताई थी कि इस तरह इस तरह और इस तरह आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके या मल्टीप्लाई करके आप RATIO निकाल सकते हैं, पर ये कब? जब कॉमन टर्म क्रॉस में अवेलेबल हो, अभी यहाँ पर नहीं है, तो पहले मैं इसे क्रॉस में बना लेता हूँ। कैसे? अगर मैं इसको बी अनुपात ए लिखूं और इसे ए अनुपात सी ही रहने दूं, तो अब देखिए आप यहाँ पर आपको क्या दिखेगा, आपको दिखेगा कि जो कॉमन टर्म है वो क्रॉस में आ चुका है, है ना। और अगर ये क्रॉस में आ चुका है तो अब मैं अपना शॉर्टकट लगा सकता हूँ, पर यहाँ पर बी ए करने में RATIO भी पलटेगा, तो जो ए बी दो एक था वो बी ए कितना हो जाएगा, एक अनुपात दो। इसी प्रकार ए सी को मैंने नहीं बदला तो ये एक अनुपात तीन ही रहेगा। यहाँ से मैं मल्टीप्लाई करके आंसर निकालूंगा, आंसर क्या आएगा, बी ए सी का अनुपात पता चलेगा। बी एक एकम एक, ए का दो एकम दो और सी का तीन दूनी छः। मुझसे ए बी ए सी नहीं पूछा, ए अनुपात बी अनुपात सी पूछा है, तो जैसा सीक्वेंस पूछा है वैसा लिख देते हैं। ए कितना है दो, बी कितना है एक और सी कितना है छः। आंसर दो एक छः। ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन सी होगा। मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन एमपीएसआई 2017 का अच्छा सवाल है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन। दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात आठ है, ठीक है। पाँच अनुपात आठ का मतलब क्या होता है कि अगर पहली संख्या के पांच हिस्से हैं तो दूसरी संख्या के आठ हिस्से हैं और उनका अंतर अड़तालीस है। तो देखिए हिस्सों में अंतर कितना है, हिस्सों में अंतर तीन का है, जो कि कितने के बराबर, अड़तालीस। तो अगर तीन बराबर अड़तालीस तो एक की वैल्यू सोलह। तो मुझसे पूछा है छोटी संख्या, छोटी संख्या कौन सी है, छोटी संख्या पाँच है, सोलह से गुणा करेंगे, सोलह पंजे अस्सी। Option B will be our correct answer. तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम हमारे सामने क्या है। 3.6, 6.9, 11.4 का चतुर्थ अनुपात ज्ञात करें। देखिए मैंने आपको चतुर्थ अनुपात निकालने के लिए क्या बताया था, चतुर्थ अनुपात निकालने के लिए मैंने आपको इस तरीके से डायग्राम बनाना बताया था। फिर बोला था चतुर्थ है यानी लास्ट वाले में एक्स रख देना, और अब तीनों को बिल्कुल सीक्वेंस वाइज लिख देंगे। याद आया हो अगर आपको तो हमने कुछ इसी तरीके से पढ़ा था। अब यहाँ से x की वैल्यू निकालना कोई बड़ी बात है क्या? नहीं है। X की वैल्यू कितनी आएगी, देखिए x के लिए मैं क्या करूँगा, मैं लिखूंगा 11.4 इंटू सिक्स पॉइंट नाइन अपॉन 3.6। ये मैंने क्या किया आपको समझ में आया? मैंने x को उधर ले गया और इसको इधर और इसको इधर ले आया, तो यहाँ पर मुझे x की वैल्यू मिल जाएगी। कितनी आएगी? तो देखिए x की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो ये आएगी 21.85 और आपको ये ऑप्शन कहीं नहीं दिखेगा। बट don't worry, इसके क्लोजेस्ट ऑप्शन कौन सा है, इसके सबसे करीब का ऑप्शन कौन सा है, तो आप बोलेंगे 21.9, तो option D will be our correct answer. तो इस तरीके से अप्रोक्सीमेशन के क्वेश्चन भी आप कभी-कभी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जहां पर एग्जैक्ट वैल्यू ना आए पर जो नियरेस्ट वैल्यू हो वो मेरा आंसर हो सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, दस और बीस का तृतीय अनुपात ज्ञात करें। वही डायग्राम मैं फिर से बना लेता हूँ। तृतीय अनुपात के लिए भी मैं लास्ट में एक्स ही रखता था, पर दस, बीस और वापस बीस रखता था, है ना। अब यहाँ से मुझे x की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालूंगा? X बराबर बीस गुणित बीस बटा दस, जीरो से जीरो कैंसिल, बीस दूनी चालीस होता है, यानी मेरा आंसर क्या होगा? चालीस। Option D will be our correct answer. बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा यहाँ पर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस। अगला सवाल, एक विद्यार्थी एक विद्यार्थी किसी संख्या का किसी संख्या को तीन बटे दो से गुणा करने की जगह तीन बटा दो से भाग दे देता है, तो उसे सही उत्तर में दस कम प्राप्त होता है, वह संख्या क्या थी? देखिए यहां से आपसे क्या बोला गया है कि एक नंबर था x सपोज, उसे करना था गुणा तीन बटे दो से, पर उसने x को भाग दे दिया तीन बटे दो से। ऐसा करने पर क्या हुआ कि जो एक्चुअल आंसर था उससे दस कम इसे आंसर मिलने लगा। यानी क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि इसमें बड़ी संख्या तो ये वाली रही होगी और इन दोनों का जो अंतर है वो कहीं ना कहीं दस के बराबर होगा, है ना। जो मैंने इक्वेशन लिखी आपको क्लियर है? मैं एक बार और समझा देता हूँ आपको क्या बोला उसने। उसने बोला एक स्टूडेंट था, एक विद्यार्थी था, उसे किसी संख्या को तीन बटे दो से गुणा करना था। x कोई संख्या थी, इसे तीन बटे दो से गुणा करना था, पर उसने क्या किया, x को तीन बटे दो से भाग दे दिया। तो यहाँ पर जो वैल्यू मिलने वाली थी और यहाँ पर जो वैल्यू मिलने वाली थी, तो यहाँ वाली वैल्यू पुरानी वैल्यू से दस कम है, यानी इनको माइनस करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, दस मिलेगा। तो क्या मैं यहाँ से x की वैल्यू निकाल सकता हूँ? बहुत आराम से निकाल सकता हूँ। देखिए यहाँ से x कॉमन निकाल लीजिए, ये कितना बचेगा, ये बचेगा तीन बटा दो माइनस, यहाँ पर दो ऊपर पहुंच जाएगा तो ये हो जाएगा दो बटा तीन, यहाँ पर इक्वल्स टू टेन, एलसीएम ले लेंगे कितना आएगा छः। तो इक्वेशन कुछ ऐसी बनेगी छः, ये तीन तिया नौ और दो दूनी चार, माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच बटा छः बराबर दस, काटेंगे इसको ये दो बार में और छः दूनी बारह, यानी x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बारह। Option C will be our correct answer. कुछ लोग ऑप्शन से भी जा सकते हैं, आपको लगेगा कि ऑप्शन से बनाना आसान है तो अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ऑप्शन से बनाने में फ़ायदा क्या है कि आप ये दो ऑप्शंस तो पहले ही हटा सकते हैं। कैसे? देखिए किसी संख्या को तीन बटे दो से गुणा किया गया, अब यहाँ पर मैं इसको तीन बटे दो से गुणा कर दूंगा, पर यही संख्या को जब मैं तीन बटे दो से भाग दूंगा तो दस को तीन बटे दो से जब मैं भाग दूंगा तो ये बीस बटा तीन हो जाएगा, जो कि संख्या दशमलव में आएगी। तो इनका अंतर दस तो आ ही नहीं सकता, बल्कि समथिंग डेसिमल में ही आएगा। तो पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन, सॉरी चौथा ऑप्शन तो वैसे भी कैंसिल हो जाता है। तो आंसर जो भी होगा बी और सी में से ही हो सकता था। तो आप हिट एंड ट्राई लगाकर देख सकते थे, अगर पंद्रह हो जाता तो ठीक है, और पंद्रह नहीं होता तो बारह ही आंसर होता। तो हम इसको ऑप्शन से भी बना सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात एक है, अगर उनका योग बहत्तर है तो संख्या का अंतर ज्ञात करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, NTPC 2016 क्वेश्चन। देखिए मैं ऐसे क्वेश्चन लेना नहीं चाहता, पर आप ही की डिमांड है कि रेलवे के क्वेश्चंस लीजिए तो लीजिए। रेलवे का क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, है ना। देखिए थ्री ratio वन पर दो नंबर है, उसने बोला दोनों का योग बहत्तर है तो यहाँ पर चार जो है वो कितने के बराबर, सेवेंटी टू के बराबर है। फिर उसने बोला दोनों संख्याओं का अंतर, देखिए अंतर कितना हिस्सा है, दो हिस्सा है। अगर चार की वैल्यू बहत्तर है तो दो की वैल्यू कितनी होगी, जस्ट आधा कर देंगे छत्तीस होगी, यानी option B will be your correct answer. तो मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन NTPC 2016, बहुत अच्छा सवाल है ये। तीन हज़ार सात सौ चालीस रुपये ए बी सी के बीच बांटे जा बांटे गए कुछ इस प्रकार की, ए का एक बटा दो बराबर बी का एक बटा तीन बराबर सी का एक बटा छः, तो ए बी सी को प्राप्त धनराशि ज्ञात करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आपको गोल्डन रूल याद है? मैंने आपको एक गोल्डन रूल बताया था। गोल्डन रूल क्या था? मैंने आपको बोला था कि अगर ए बटा एक्स बराबर बी बटा वाई बराबर सी बटा जेड लिखा है तो यहाँ से हम A ratio B ratio C direct निकाल सकते हैं। क्या होगा? X ratio Y ratio Z. ये गोल्डन रूल मैंने आपको बताया था, इसी चीज़ का यहाँ पर अप्लाई करें तो देखिए क्या मैं इसको ए बटा दो लिख सकता हूँ। ए कम ए होता है तो ये ए बटा दो है, ये बी बटा तीन है और ये सी बटा छः है। तो ए बी सी का RATIO मैं यहाँ से सीधा कितना निकाल सकता हूँ, ए बी सी का मैं यहाँ से डायरेक्ट RATIO निकाल सकता हूँ। कितना होगा? ये होगा दो अनुपात तीन अनुपात छः। अब टोटल अगर मैं देखूंगा तो ये कितना आता है, ग्यारह, है ना, छः तीन नौ दो ग्यारह। यहाँ पर टोटल कितना है, तीन हज़ार सात सौ चालीस। तो अगर ग्यारह बराबर तीन हज़ार सात सौ चालीस तो एक की वैल्यू कितनी होगी, एक की वैल्यू होगी तीन सौ चालीस। और अगर एक की वैल्यू तीन सौ चालीस तो बताइए एक ही यानी दो हिस्सों की वैल्यू कितनी होगी, तो ये हो जाएगा छः सौ अस्सी। तीन की वैल्यू कितनी होगी, तीन की वैल्यू होगी एक हज़ार बीस। छः की वैल्यू कितनी होगी, ये होगी दो हज़ार चालीस। वैसे अगर आपने ए निकाल लिया था तो आप ऑप्शंस पर देख सकते थे ए की वैल्यू 640 केवल ऑप्शन सी में ही है, यानी आंसर मेरा कितना होगा 680, सॉरी 680 होगा। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमको इस टाइप के क्वेश्चंस करने हैं। गोल्डन रूल याद रखेंगे, ये बहुत अच्छा रूल है, काफ़ी काम आने वाला है आगे भी। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टेन, NTPC 2016, अगेन एक बहुत अच्छा सवाल। देखिए क्वेश्चन क्या है, बक्से में पाँच पैसा और दस पैसे के कुल नब्बे सिक्के हैं जिनकी कुल कीमत सात रुपए है। पाँच पैसे के कुल कितने सिक्के हैं? चलिए इसको याद रखिए, मैंने आपको क्या बताया था कि अगर हमारे पास पाँच पैसा और दस पैसा है तो यहाँ पर दो ही चीज़ हो सकती हैं। एक होता है नंबर और एक होती है वैल्यू। तो देखिए नंबर का मुझे नहीं पता, इतना पता है टोटल कितना है, नब्बे कॉइन्स है, है ना, और यहाँ पर वैल्यू कितनी है तो टोटल सात रुपए है। तो चलिए अगर मैं इसको ऐसा बोलूं कि अगर ये x है तो ये कितना होगा, तो ये 90 माइनस एक्स होगा, है कि नहीं। अगर पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या x है तो दस पैसे को कितनी होगी, टोटल नब्बे था तो नब्बे माइनस एक्स। यहाँ से वैल्यू निकालूंगा तो मुझे बताइए एक रुपये बनाने के लिए पाँच पैसे के कितने सिक्के चाहिए, तो आप बोलेंगे बीस सिक्के। तो मैं यहाँ से इसको x बटा बीस लिखूंगा और यहाँ पर 90 माइनस एक्स, दस पैसा को एक रुपये बनाने के लिए कितने सिक्के चाहिए, दस सिक्के चाहिए, तो मैं इसे डिवाइड कितने से करूंगा, दस से। अब ये मुझे वैल्यू पता चल चुकी है और दोनों की टोटल वैल्यू कितनी है, सात। तो चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं कितना आएगा। तो यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे बीस, तो ये हो जाएगा x plus, जैसे यहाँ पर बीस लूंगा एलसीएम तो यहाँ दो का गुणा करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस टू एक्स बटा बीस बराबर सात। यहाँ पर गुणा कर लेंगे, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक्स इक्वल्स टू एक सौ चालीस। एक्स एक सौ चालीस को इधर ले आए, एक सौ अस्सी को उधर कर दें या एक्स को उधर कर दें, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से मुझे कितनी मिली, चालीस। और अगर जैसे ही एक्स की वैल्यू मुझे चालीस मिली तो पाँच पैसे के कितने सिक्के थे, एक्स ही तो थे, यानी टोटल पाँच पैसे कितने सिक्के थे, चालीस। अगर मैं मुझसे पूछता दस पैसे के तो फिर मैं बोलता नब्बे माइनस एक्स यानी नब्बे माइनस चालीस तो पचास होते। तो यहाँ पर मुझे पाँच पैसे का पूछा था, यानी option C will be your correct answer. बहुत सिंपल क्वेश्चन था, बस आपको थोड़ा सा यहाँ पर एलसीएम लेना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखें। कैलकुलेशन अगर आपने सही की तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, eighty four thousand rupees A B C के बीच बांटे गए कुछ इस प्रकार की ए के प्रत्येक एक रुपए पर बी को नब्बे पैसा प्राप्त होता है और बी के प्रत्येक एक रुपए पर सी को सौ पैसा प्राप्त होता है। बी को कितने रुपए मिलेंगे, चलिए देख लेते हैं बी को कितने रुपए मिलेंगे। जो बोला है पहले उसको मैं लिख लेता हूँ। क्या बोला है कि ए को जब भी एक रुपए मिलेंगे तो बी को नब्बे पैसा मिलेगा। देखिए अब दोनों की यूनिट अलग है ना, तो पहले यूनिट सेम कर लेते हैं। एक रुपए का मतलब कितना पैसा होता है, सौ पैसा, यानी ए को जब जब सौ पैसा मिलेगा बी को नब्बे पैसा मिलेगा। यानी यहां से अगर मैं RATIO निकालना चाहूं तो RATIO कितना आएगा, दस अनुपात नौ। वहीं बी और सी की अगर मैं बात करूं तो मुझसे बोला गया है कि बी को जब जब एक रुपए मिलेगा तब तब सी को सौ पैसा मिलेगा। अगेन यूनिट अलग है तो यूनिट सेम कर लेते हैं। एक रुपए का मतलब सौ पैसा और सौ पैसे का मतलब तो सौ पैसा है ही, यानी यहां से RATIO कितना निकलेगा, वन RATIO वन। तो मुझे पता है ए बी का RATIO, मुझे पता है बी सी का RATIO, दोनों कॉमन टर्म क्रॉस में है, तो मैं यहां से किसका RATIO निकाल सकता हूं, A ratio B ratio C का कितना आएगा? दस नौ नौ। तो देखिए ए बी सी का RATIO कितना आ गया? दस अनुपात नौ अनुपात नौ। तो अब टोटल यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये अट्ठाईस हिस्से हैं। ए को दस हिस्सा मिलेगा, बी को नौ हिस्सा मिलेगा, सी को भी नौ हिस्सा मिलेगा। तो टोटल कितने हिस्से? अट्ठाईस। टोटल रुपए कितने? एटी फोर थाउजेंड, यानी अट्ठाईस की वैल्यू एट्टी फोर थाउजेंड के बराबर, तो एक की वैल्यू थ्री थाउजेंड के बराबर। और अगर एक की वैल्यू थ्री थाउजेंड के बराबर तो नौ की वैल्यू, तो नौ की वैल्यू इजीली हम बता, बता सकते हैं नौ तिया सत्ताईस हजार, यानी इस क्वेश्चन का आंसर ट्वेंटी सेवन थाउजेंड होगा। Option B will be the correct answer. मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन क्या बोलता है देखिए, सोलह सौ बीस रुपए तीन भागों के बीच बांटे गए। कुछ इस प्रकार की दूसरे भाई का हिस्सा बाकी दोनों के योग का पांच बटा तेरह हिस्सा है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा कि अगर मेरे पास तीन भाई हैं ए बी और सी, इसमें दूसरा भाई अगर बी है तो उसके लिए बोला है कि जो बी का हिस्सा है, जो बी का हिस्सा है ये कितना है, ये दोनों के यानी ए और सी के जो भी टोटल है, ए और सी का जो भी टोटल है उसका कितना हिस्सा है, उसका पांच बटा तेरह हिस्सा है। बात समझ में आई? क्वेश्चन क्या बोला है, दूसरे भाई को कितनी धनराशि प्राप्त होगी। चलिए बी की वैल्यू उसने पूछा है, कैसे निकाल सकते हैं, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ बी बटे ए प्लस सी की वैल्यू मुझे पता है पाँच बटा तेरह, यानी बी को अगर पाँच मिलेगा तो ए और सी को तेरह मिलेगा। तो टोटल अगर मैं निकालने की कोशिश करूं ए बी सी टोटल कितना होगा, तो आप बोलेंगे अट्ठारह होगा। बोलिए क्लियर है? ए और सी तो पहले से ही जुड़े हुए थे, उसमें मैंने बी को भी जोड़ दिया, तो तेरह और पाँच तीनों का योग हो गया अट्ठारह, यानी टोटल अट्ठारह हिस्से होने चाहिए। यहाँ टोटल कितने रुपए हैं, तो आप बोलेंगे सोलह सौ बीस। अगर अट्ठारह की वैल्यू सोलह सौ बीस रुपए, तो एक हिस्सा या एक पार्ट की वैल्यू कितनी होगी, तो यहां से हमें पता चलेगा एक की वैल्यू आएगी नब्बे। कैसे आएगी, अट्ठारह से भाग दे देंगे, ठीक है। एक की वैल्यू अगर मुझे नब्बे पता चल गई तो अब उसने मुझसे क्या पूछा है, उसने मुझसे दूसरे भाई की वैल्यू पूछी, यानी बी की वैल्यू पूछी, और बी तो मैं यहाँ से डायरेक्टली निकाल सकता हूँ, नब्बे पंजे, नब्बे का गुणा करेंगे, नब्बे पंजे पैंतालीस और एक जीरो यानी चार सौ पचास। Option B will be a right answer. हाँ, अगर वो मुझसे ए की वैल्यू पूछता, केवल ए की, तो मैं नहीं बता पाता। सिर्फ सी की पूछता तो भी मैं नहीं बता पाता। अगर वो ए और सी की टोटल पूछता तब मैं बता सकता था कि हाँ इसको उठाकर नब्बे से गुणा करना है और यही मेरा आंसर होगा। पर उसने बी की पूछा था तो मैंने सिर्फ बी निकाल लिया, बहुत इजीली निकल गया। इंडिविजुअली ए और सी की निकालना पॉसिबल नहीं था इस क्वेश्चन में। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या दिया हुआ है, पंद्रह हजार पाँच सौ पच्चीस रुपयों को रुपए को सुनील, अनिल और जामिल के बीच कुछ इस प्रकार विभाजित किया गया है कि यदि बाईस रुपये, पैंतीस रुपये और अड़तालीस उनके शेयर में से क्रमशः कम कर दिया जाए तो उनके शेयर रकम सात अनुपात दस अनुपात तेरह में होगा। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि बाईस, पैंतीस और अड़तालीस रुपए कम करने के बाद ये अनुपात आया है, तो इस बात का ध्यान रखें क्या अनुपात में होंगे। ठीक है, यदि उनके मूल शेयर में क्रमशः सोलह, सतहत्तर और सैंतीस रुपए जोड़, जोड़ा गया तो अब नया अनुपात क्या होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए क्या बोला है कि पंद्रह हजार पाँच सौ पच्चीस रुपए को तीन लोगों में बांटा गया। कौन कौन ये तीन लोग? सुनील, अनिल और जामिल। कैसे बांटा गया? कुछ इस प्रकार बांटा गया कि पहले तो इनमें से बाईस, पैंतीस और अड़तालीस रुपए कम किए गए और कम करने के बाद जो अनुपात मिला वो कितना था? वो था सात अनुपात दस अनुपात तेरह। तो अगर मैं यहाँ पर टोटल हिस्से देखूं तो यहाँ पर टोटल हिस्से कितने मिलेंगे? तीस। तो क्या ये तीस जो है ये पंद्रह हजार पाँच सौ पच्चीस के बराबर है? नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कुछ पैसे कम भी किए गए थे। तो चलो पहले इनको कम कर देते हैं। ये टोटल कितना है देखिए, बाईस, पैंतीस और अड़तालीस, इन सबको जोड़ेंगे तो कितना आएगा? बाईस, पैंतीस और एक सौ पाँच। एक सौ पाँच रुपये कम करने हैं तो चलिए इसमें से एक सौ पाँच घटा देते हैं, कितना आएगा? ये आएगा चौदह हजार सॉरी पंद्रह हजार चार सौ बीस रुपये। बोलिए क्लियर है? समझ में आया आपको? ये कितना आएगा? पंद्रह हज़ार चार सौ बीस रुपये। तो अब तीस की वैल्यू अगर पंद्रह हज़ार चार सौ बीस रुपये तो एक की वैल्यू कितनी होगी? आप सिंपली इसको कितने से डिवाइड करेंगे? तीस से। जीरो से जीरो कैंसिल कर लेना, तीन से काटेंगे तो कितना मिलेगा? ये मिलेगा पाँच सौ चौदह। अब जैसे ही मुझे एक हिस्से की वैल्यू पाँच सौ चौदह मिली तो अब मैं बता सकता हूँ कि सात हिस्सों की वैल्यू कितनी होगी। तो इसमें सिंपल पाँच सौ चौदह का गुणा करेंगे, कितना आने वाला है? ये आएगा थ्री फाइव नाइन एट। दस का गुणा करूंगा तो कितना आएगा? तो देखिए फाइव वन फोर ज़ीरो। और तेरह हिस्सों के हिसाब से कितना आने वाला है? ये आएगा सिक्स सिक्स एट टू। पर ये जो पैसा है ये कब मिला उन्हें? ये उन्हें तब मिला जब बाईस रुपये, पैंतीस रुपये और अड़तालीस रुपये कम कर दिए गए थे। तो क्या ये इनके एक्चुअल शेयर हैं? नहीं है। मुझे इनमें बाईस और यहाँ कितना पैंतीस और यहाँ कितना अड़तालीस रुपये जोड़ना पड़ेगा। उसके बाद मुझे इनका एक्चुअल शेयर मिलेगा और उसके बाद भी आंसर नहीं आएगा। उसके बाद मुझे इनको वापस सोलह, सतहत्तर और सैंतीस रुपये और जोड़ने हैं, तो इनको भी यहीं जोड़ लेता हूँ, सोलह, सतहत्तर, सेवेंटी सेवन और सैंतीस, थर्टी सेवन। सबको जोड़ने के बाद अब मुझे इनका अनुपात बताना है। तो चलिए इनको जोड़ लेते हैं, कितना आएगा? इनको जोड़ने पर आएगा छत्तीस छत्तीस, इसको जोड़ने पर आएगा बावन बावन, बहुत यूनिक नंबर आ रहे हैं, और इनको जोड़ने पर आएगा सिक्सटी सेवन सिक्सटी सेवन। तो अब मुझे इनका अनुपात निकालना है। तो देखिए अनुपात कैसे निकालेंगे, जो कैंसिल है, जो कॉमन है उसको कैंसिल कर देते हैं। यहाँ पर अगर मैं कॉमन टर्म देखूँ तो 101, 101 से ही सभी कैंसिल हो जाएंगे। कभी भी आपके सामने चार अंकों का ऐसा कोई नंबर आए जहाँ पर दो दो डिजिट रिपीट हो रहे हो, तो याद रखिएगा 101 से वो डेफिनेटली डिवाइड होगा। तो इसको अगर मैं 101 से डिवाइड करूंगा तो कितना आएगा, तो ये आएगा 36 टाइम्स में, ये कितने बार में, तो ये बावन टाइम्स में, और ये 67 टाइम्स में, और ये फर्दर आगे नहीं कटेगा, यानी मेरा आंसर क्या होगा 36, 52, 67, option C will be our correct answer. थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, एक छोटा सा बेसिक नॉलेज होना आप चाहिए आपको कि कौन सा नंबर कहाँ से कटेगा, तो आपको ये क्वेश्चन बहुत ईजीली बन जाएगा। कैलकुलेटिव है, हाँ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला सवाल हमारे सामने क्या बोला है, अगला सवाल है एक सौ छब्बीस रुपये प्रति किलो की चाय और एक सौ पैंतीस रुपये प्रति किलो की चाय को एक अनुपात एक अनुपात दो के अनुपात में तीसरी किस्म की चाय के साथ मिलाया जाता है। यदि मिश्रण 153 प्रति किलो मूल्य का है तो तीसरी किस्म की चाय की कीमत ज्ञात करें, पर केजी आपको निकालना है, कितना होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको समझ में आ रहा है ये बात कि आपके पास तीन प्रकार की चाय पत्ती हैं। पहली का रेट क्या है, एक सौ छब्बीस रुपये पर केजी, दूसरी का रेट क्या है one thirty five rupees पर केजी, और तीसरी का रेट क्या है, नहीं पता पर केजी। इनको आपको किस अनुपात में मिलाना है, one ratio one ratio two के अनुपात में मिलाना है। बोलिए क्लियर है। टोटल जो बनेगा वो कितने का बनेगा, 153 पर केजी का बनेगा। तो चलिए एक काम करते हैं, इसको ऐसा समझ लेते हैं। अगर मैं इसका एक किलो लूँ, इसका एक किलो लूँ और इसका दो किलो लूँ, इसी RATIO में मिलाना है ना, तो टोटल कितना हो जाएगा। तो देखिए अगर मैं प्राइस की बात करूं तो ये एक किलो कितने का आएगा, ये एक सौ छब्बीस रुपये का ही आएगा। ये दूसरा वाला एक किलो कितने का आएगा, तो ये एक सौ पैंतीस रुपये का आएगा। और तीसरा वाला दो किलो कितना आएगा, तो ये टू एक्स का आएगा। और ऐसा करने पर मुझे टोटल कीमत मिली कितने किलो की, तो देखिए एक किलो, एक किलो और दो किलो, टोटल चार किलो, यानी आपको इसको कितने से डिवाइड करना है, चार से। और ऐसा करने पर आपको पर केजी जो चाहिए वो कितना चाहिए, आपको चाहिए 153 की, यानी 153 रुपीज़ पर केजी। तो बहुत सिंपल है मेरे ख्याल से, अब आपको समझ में आ गया होगा क्या करना है। सिंपल यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पर ऐड ऐड करके माइनस करके एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए जोड़ लेते हैं, यहाँ पर जोड़ेंगे कितना आएगा, छः पाँच ग्यारह एक कैरी छः दो, two sixty one plus two x upon four, four को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेंगे, पंद्रह छः सौ छः सौ बारह ये हो जाएगा। इसको यहाँ पर माइनस कर लेना, टू एक्स इक्वल्स टू छः सौ बारह माइनस टू सिक्सटी वन कितना आएगा देखिए, तो ये कैंसिल होगा वन पाँच और ये तीन। टू एक्स की वैल्यू थ्री फिफ्टी वन है तो एक्स की कितनी होगी, three fifty one upon two, answer होगा one seven five point five. Option A will be our correct answer. बहुत सिंपल क्वेश्चन था, है ना। चलिए यहाँ तक कि अगर आपको बात समझ में आ गई है तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, पंद्रह सदस्य वाले परिवार के प्रत्येक सदस्य के लिए चावल का, चावल की समान मात्रा आवश्यक है। एक तरीके से बोल रहा है एक फैमिली में पंद्रह लोग हैं और सब सेम क्वांटिटी ऑफ राइस खाते हैं। अगर एक आदमी सौ ग्राम राइस खाता है तो बाकी सब भी सौ सौ ग्राम ही खाएंगे। चलिए, किसी विशेष दिन पर परिवार के कुछ सदस्यों की अनुपस्थिति के कारण चावल की खपत पाँच अनुपात पाँच अनुपात तीन के अनुपात में कम हो गई थी। यहाँ पंद्रह लोग में से कुछ लोग एब्सेंट हो गए, कुछ एक्स लोग एब्सेंट हो गए, गायब हो गए। तो मुझसे बोला है कि जो खपत थी वो पाँच अनुपात तीन से कम हो गई, यानी पहले अगर पाँच लोग का हिसाब था तो अब पहले अगर पाँच लोग थे तो अब कितना हो गया तीन, या पहले अगर पाँच किलो खाते थे तो आप कितने किलो खाते हैं, तीन किलो खाते हैं। तो चलिए, उस दिन अनुपस्थित सदस्य कितने थे, तो बेसिकली आपको ये निकालना है कि एब्सेंट कितने थे। चलिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं, इसको यहाँ पर समझिएगा। पंद्रह लोग थे और अगर वो पाँच खाते थे, ऐसे ही समझिएगा, पंद्रह लोग पाँच खाते थे तो कितने लोग नौ खाएंगे। देखिए यहाँ से कितने गुना हुआ, यहाँ से समझिएगा कि ये अगर मैं ऐसा देखूं तो ये कितने गुना हुआ, तीन गुना हुआ। तो इसको भी यहाँ से कितने गुना होना होगा, तो ये तीन गुना ही होना होगा, तो तीन दिया नौ, यानी उस दिन कितने उपस्थित थे, नौ लोग। पंद्रह में से नौ उपस्थित थे तो गायब कितने हुए, छह गायब हुए। Option B will be a correct answer. देखिए कितना खतरनाक क्वेश्चन दिख रहा था और सिंपल सॉल्व हो गया, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, दो स्टेशनों के बीच पहली और दूसरी श्रेणी की ट्रेन के किराए का अनुपात तीन अनुपात एक है और पहली और दूसरी श्रेणी के दो स्टेशनों के बीच यात्रा करने वाले यात्रियों की संख्या एक अनुपात पचास है। तो देखिए आपको दो यहाँ पर चीज दी गई है। पहला तो ट्रेन की आपके पास दो क्लास है, फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास, है ना। यहाँ पर आपको एक बताया गया है किराया किराया कितना या फेयर कितना बताया गया है? तो आपको किराया बताया गया है तीन अनुपात एक में है, यानी फर्स्ट क्लास वाले को अगर तीन देना है तो सेकंड क्लास वाले को एक देना है। फिर उससे बोला है कि संख्या यानी नंबर कितने हैं, कितने लोग यात्रा करते हैं, तो ये करते हैं एक अनुपात पचास में। बोलिए क्लियर है? तो यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब देखिए आगे क्या लिखा है, यदि किसी विशेष दिन पर तेरह सौ पच्चीस रुपए दोनों स्टेशन के बीच यात्रा करने वाले यात्रियों से एकत्र किया जाता है, फिर दूसरी श्रेणी की यात्रियों से एकत्र की गई धनराशि कितनी होगी? देखिए आपको टोटल यहाँ पर पता है कितना रुपए प्राप्त हुआ, आपको प्राप्त हुआ है तेरह सौ पच्चीस रुपए। अब जरा यहाँ पर समझिएगा कि अगर किराया यहाँ पर तीन रुपए था तो एक ही आदमी ने ट्रैवल किया तो यहाँ पर टोटल इसको कितना रुपए मिलेगा? तीन रुपए। यहाँ पर सेकंड क्लास में किराया एक रुपए था पर पचास लोगों ने ट्रैवल किया तो टोटल कितना मिलेगा? पचास रुपए। यानी मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो भी धनराशि इकट्ठी की गई वो तीन अनुपात पचास में होगी। कैसे? तीन रुपए के हिसाब से एक आदमी तो तीन रुपए ही मिलेगा और एक रुपए के हिसाब से पचास आदमी तो पचास रुपए मिलेंगे। तो टोटल आपको कितने रुपए मिलेंगे? तो आप बोलेंगे सर टोटल तो तिरपन यानी फिफ्टी थ्री रुपीज मिलेंगे। और टोटल मिले कितने? तो टोटल आपको मिले हैं तेरह सौ पच्चीस रुपए। यानी मैं बोल सकता हूं कि मेरा तिरपन तेरह सौ पच्चीस के बराबर, तो एक की वैल्यू कितने के बराबर? पच्चीस के बराबर। और अगर एक की वैल्यू पच्चीस के बराबर तो मुझसे क्या पूछा गया? मुझसे पूछा गया दूसरी श्रेणी के यात्रियों से एकत्र की गई धनराशि, यानी इस राशि के बारे में पूछा गया। कैसे निकालेंगे? सिंपल पच्चीस का मल्टीप्लाई कर दें, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और एक जीरो लगाना है, यानी बारह सौ पचास रुपए। Option A will be the correct answer. तो मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला सवाल देखिए क्या है। श्री गुप्ता और श्रीमती गुप्ता का वजन सात अनुपात आठ के अनुपात में है और उनका कुल वजन एक सौ बीस है। बहुत अच्छी बात है। देखिए अब मैं यहाँ से इजीली निकाल सकता हूँ कि अगर mister and Mrs Gupta, mister and Mrs Gupta का वजन सात अनुपात आठ में है और टोटल वन ट्वेंटी के जी है, तो मैं इजीली यहाँ से बताइए निकाल सकता हूँ कि नहीं निकाल सकता हूँ। सात और आठ कितना हो जाएगा बताइए? ये हो गया पंद्रह अगर एक सौ बीस के बराबर तो एक की वैल्यू कितनी होगी? तो पहले पाँच से काट लेना तीन बार में, पाँच से काट लेना चौबीस बार में, ये हो जाएगा एक की वैल्यू आठ, तो सात की वैल्यू कितनी हो जाएगी छप्पन और आठ की वैल्यू कितनी हो जाएगी चौंसठ। फिर उसने बोला डाइटिंग कोर्स करने के बाद श्रीमान गुप्ता या श्री गुप्ता जी ने छः किलो वजन कम कर दिया, तो अगर इनने छः किलो वजन कम कर दिया तो ये कितने पर आ गए? ये पचास किलो पर आ गए।
उनके वजन के बीच, मतलब बेसिकली उनके वजन के बीच पाँच अनुपात सात में बदल जाता है। श्रीमती गुप्ता ने कितना वजन घटाया था? देखिए अब इनका ratio फाइव ratio सिक्स हो चुका है। पाँच की वैल्यू पचास तो छः की वैल्यू साठ। तो अब श्रीमती गुप्ता जी ने कितना किलो वजन कम कर दिया? चार kilo. Option B will be the right answer. यहाँ पर होना था उनके वजन, उनके बीच वजन का अनुपात, उनके बीच, उनके बीच वजन का अनुपात पाँच अनुपात छः है। तो यहाँ पर श्रीमान श्रीमती गुप्ता जी ने कितना किलो वजन कम किया? चार किलो। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन 2009 में पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। एक आदमी पांच बेटों, चार बेटियों और दो भतीजों के बीच विभाजित होने वाले होने के लिए आठ हज़ार छह सौ रुपये छोड़ता है। ठीक है, यदि प्रत्येक बेटी को प्रत्येक भतीजे से चार गुना, प्रत्येक बेटे को प्रत्येक भतीजे से पांच गुना प्राप्त होता है तो प्रत्येक बेटी को कितनी धनराशि प्राप्त होता है? चलिए, होती है बेसिकली। अब यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे, पहले एक बार समझ लेते हैं कि यहाँ पर टोटल कितने रुपए हैं। तो देखिए आठ हज़ार छह सौ रुपये टोटल है, जिसको आपको किन किन लोगों के बीच बांटना है। तो देखिए तीन प्रकार के लोग हैं, कुछ सन हैं यानी बेटे हैं, कुछ डॉटर हैं यानी बेटियां हैं, और कुछ नेफ्यू हैं यानी भतीजे हैं। कितने बेटे हैं? तो देखिए बेटों की संख्या पांच है, बेटियां कितनी हैं? चार हैं, और भतीजे कितने हैं? तो दो हैं। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई। अब इसकी नेक्स्ट लाइन सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है पूरे क्वेश्चन की। क्या बोला गया है? प्रत्येक बेटी को प्रत्येक भतीजे से चार गुना प्राप्त होता है। तो इसको ऐसे समझें कि अगर भतीजे को एक रुपये प्राप्त होता है तो बेटी को चार रुपये प्राप्त होता है। सेम चीज आगे बोली गई कि प्रत्येक बेटे को प्रत्येक भतीजे से पांच गुना, यानी अगेन इसको एक रुपये मिलेगा तो इसको पांच रुपए मिलेगा। तो देखिए एक प्रकार से हमारे पास RATIO आ गया, किसको कितना मिलना है। भतीजे को एक रुपये मिलेगा तो बेटी को चार रुपए मिलेगा, और भतीजे को एक रुपये मिलेगा तो बेटे को पांच रुपए मिलेगा। यानी अब मैं बोल सकता हूं कि बेटे को पांच रुपए मिलेगा, बेटी को चार रुपए मिलेगा और भतीजे को एक रुपये मिलेगा। पर ये जो पांच चार एक है ये एक इंसान के लिए है, यानी एक बेटे को पांच मिलेगा, एक बेटी को या प्रत्येक बेटी को चार मिलेगा और प्रत्येक भतीजे को एक मिलेगा। पर बेटे हैं कितने? तो देखिए पांच हैं, तो पांच लोगों को पांच पांच देना है, तो टोटल कितना देना है? मल्टीप्लाई कर लेंगे, इनको पच्चीस देना है। यानी बेटों को अगर मैं देखूं तो टोटल बेटों को कितना देना है? पच्चीस देना है। इसी प्रकार बेटियों की बात करूं तो चार बेटियां हैं, सबको चार चार देना है, यानी टोटल कितना देना है? सोलह इनको देना है। इसी प्रकार दो भांजे हैं, सबको एक एक देना है, तो टोटल कितना देना है? दो देना है। तो बेटे, बेटियां और भांजे के बीच जो पैसा बटेगा वो किस अनुपात में बटेगा? 25, 16 और 2 के अनुपात में, यानी ये टोटल कितना हो गया? ये टोटल हो जाएगा 43। अब देखिए ये टोटल बटना था पर टोटल है कितना? 8600, यानी 43। अगर 8600 के बराबर तो एक की वैल्यू 200, और अगर एक की वैल्यू 200 तो 25 की वैल्यू कितनी आएगी? तो 25 दूनी 50 और 2 जीरो। इसी प्रकार 16 दूनी 32 और 2 जीरो और 2 दूनी 4 और 2 जीरो, यानी पांचों बेटों में 5000 रुपये जाएंगे, चार बेटियों में 3200 रुपये जाएंगे और दो भतीजों में 400 रुपये जाएंगे। क्वेश्चन में मुझसे पूछा गया है प्रत्येक बेटी को, देखिए चार बेटियों में 3200 रुपये तो एक बेटी को कितना जाएगा? अगर मैं इसको सिंपली 4 से डिवाइड कर दूं तो कितना आता है? 8 आता है, 800, यानी प्रत्येक बेटी को 800 रुपये मिलेगा। Option C will be our correct answer. तो मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई। हाँ, अगर यहीं पर मुझसे पूछता बताइए कि प्रत्येक बेटे को कितना मिलेगा, तो 5000 को मैं वापस 5 से भाग देता तो प्रत्येक बेटे को 1000 रुपये मिलता। इसी प्रकार प्रत्येक भांजे को कितना मिलेगा, तो इसको मैं 2 से भाग दूंगा तो 400 रुपये मिलेगा। तो मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा कि किसको कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा। बहुत ही अच्छा सवाल था, SSC 2000 में पूछा हुआ है, बहुत सारे लोग इसको डाउट में भी लेकर आते हैं, तो मेरे ख्याल से आज के बाद इस क्वेश्चन पे तो डाउट नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए तीन व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, उनकी गति 4:3:5 के अनुपात में है, तो उनके द्वारा लिए गए समय का अनुपात ज्ञात करें। चलिए ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। हम सभी जानते हैं एक चीज बहुत अच्छी है कि जो डिस्टेंस होता है वो equal to speed into time होता है, यानी दूरी कितने के बराबर होती है? चाल गुणित समय के, है ना। अब देखिए इन तीनों कंडीशंस में दूरी सेम है, और दूरी सेम होने का मतलब क्या होगा कि जो चाल है वो क्या आएगी? वो आएगी दूरी बटे समय। या मैं ऐसा बोलूं कि जो समय है वो क्या आएगा? वो आएगा दूरी बटे चाल, है ना। तो यहां पर हमें एक बेसिक इतनी जानकारी पता है। अब देखिए इस जानकारी को मैं इस क्वेश्चन में कैसे यूज करता हूं समझते हैं। पहले मैं इसको मिटा देता हूं। अब देखिए दूरी तो सबकी बराबर है, है ना, दूरी तो सबको उतना ही जाना है एक स्थान से दूसरे स्थान। अगर पॉइंट ए से चालू है तो ये पॉइंट बी तक जाएंगे, तीनों के तीनों इसी हिसाब से जाएंगे। तो देखिए पहले वाले को समय कितना लगेगा, पहले वाले का समय अगर मैं फर्स्ट वाले का समय निकालूं तो कितना आएगा? समय का फॉर्मूला क्या होता है? दूरी बटा क्या, चाल।
तो दूरी कितनी है नहीं पता, डी ही मान लेते हैं। चाल कितनी है, तो देखिए पहले वाले की चाल मैं इसको ऐसा चार ही मान लेता हूँ। इसी प्रकार दूसरे वाले का समय कितना होगा, तो देखिए दूसरे वाले का समय अगर मैं निकालूंगा तो कितना आएगा, दूसरे वाले का समय आएगा दूरी बटा, इस बार इसकी चाल कितनी है तीन, और तीसरे वाले का समय कितना लगेगा, तीसरे वाले का समय डी बटा पाँच। अब मुझे इनके समय का अनुपात निकालना है, यानी पहले वाले का समय अनुपात दूसरे वाले का समय अनुपात तीसरे वाले का समय। कैसे निकालेंगे देखिए, तो ये आएगा डी बटा चार अनुपात डी बटा तीन अनुपात डी बटा पाँच। डी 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 तीनों में कॉमन था, कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा एक बटा चार अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा पाँच। कैसे सॉल्व करना है हम सभी को पता है, एलसीएम लेते हैं इस टाइम पे हम। एलसीएम कितना आएगा बताइए, चार तीन और पाँच का एलसीएम कितना आएगा, बारह पंजे साठ, साठ एलसीएम आएगा। तो एलसीएम साठ बनाने के लिए क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पर पंद्रह का गुणा करना पड़ेगा, यहाँ पर बीस का गुणा करना पड़ेगा और यहाँ पर बारह का, तो ये भी साठ हो जाएगा, ये भी साठ, ये भी साठ, साठ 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 कैंसिल हो जाएगा। ऊपर क्या बचेगा, पंद्रह अनुपात बीस अनुपात बारह, और यही इनके समय का अनुपात होगा, यानी आंसर होगा ऑप्शन सी। तो मेरे ख्याल से आपको ये भी समझ में आ गया होगा। सिंपल था, इजी था, बेसिक से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक व्यक्ति ने ब्रांड ए के चार शर्ट और ब्रांड बी के कुछ शर्ट का ऑर्डर दिया। ब्रांड ए की एक शर्ट की कीमत ब्रांड बी से दोगुनी थी। जब आदेश पर अमल किया गया तो पाया गया कि दोनों ब्रांड की संख्या आपस में बदल गई है। इससे बिल में 40% की वृद्धि हुई। मूल क्रम में brand A brand B shirt की संख्या का अनुपात था, क्या था आपको ये निकालना है। चलिए जो कंडीशन दी हुई है उसको लिख लेते हैं पहले। ए और बी दो प्रकार की शर्ट है। मुझे बोला गया है कि ए की चार शर्ट मंगानी है और बी की सपोज एक्स शर्ट मंगानी है। इसके बाद मुझसे बोला गया कि कीमत के बारे में कुछ बोला गया, मैं कीमत के बारे में बाद में डिस्कस करूंगा, पर पहले मुझे ये बताइए संख्या बदलने का मतलब क्या होता है। देखिए ऑर्डर ये किया गया था, पर हुआ क्या, हुआ ये कि जब ये ऑर्डर किया गया तब यहाँ पर ये संख्या एक्स हो गई और ये संख्या वाई हो गई, है ना, ऐसे ही हुआ। तो अब मैं बोल सकता हूं कि पहले अगर ऑर्डर पर चार ए थी तो अब एक्स ए हो गई हैं, और पहले अगर एक्स बी थी तो अब चार बी हो गई हैं। कीमत के बारे में बोला गया है कि ए की कीमत बी से दुगनी है। दुगनी होने का क्या मतलब, ये अगर एक रुपए की मिल रही होगी तो ये दो रुपए की मिल रही होगी, यानी यहाँ पर भी एक रुपए का ही होगा और ये दो रुपए का ही होगा। देखिए संख्या में एक्सचेंज हुआ था, फोर का एक्स हो गया था, एक्स का फोर हो गया था, पर रुपीज में यानी कॉस्ट में तो कोई चेंज नहीं हुआ था। तो ए की शर्ट अभी भी दो रुपए की ही मिलेगी और बी की शर्ट अभी भी एक रुपए की मिलेगी। फिर हुआ क्या, फिर बोला यह गया कि इसकी जो टोटल कीमत है और इसकी जो टोटल कीमत है इन दोनों में चालीस परसेंट का फर्क आ गया। कैसे, चालीस परसेंट बढ़ गया, यानी अगर पहले ये सौ था तो अब ये कितना हो जाएगा एक सौ चालीस।
मेरे पास दो इक्वेशन है, मैं इसका RATIO निकाल देता हूँ। जीरो से जीरो कैंसिल, ये हो गया पाँच और ये हो गया सात। बोलिए क्लियर है, यहाँ तक समझ में आया? अब मैं इसकी इक्वेशन बनाकर इसको सॉल्व कर देता हूँ, बहुत सिंपल है, आराम से हो जाएगा। चार दूनी आठ प्लस एक्स बटे, यहाँ पर देखिए टू एक्स प्लस फोर, ये two x plus four equals to ये पाँच बटे सात, ये पाँच बटे सात। इसको सॉल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूँ क्या? यहाँ से गुणा करें, fifty six plus seven x equals to ten x plus twenty. X को एक तरफ ले जाएं तो ये हो जाएगा थ्री एक्स और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, यानी एक्स की वैल्यू ट्वेल्व और एक्स की वैल्यू ट्वेल्व। तो मुझे किसका किसका RATIO निकालना था? ब्रांड ए और बी का। ब्रांड ए की शर्ट कितनी थी? चार। ब्रांड बी की कितनी थी? ट्वेल्व। RATIO आएगा वन RATIO थ्री, यानी option B will be a correct answer. मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, SSC 2014 में पूछा हुआ है, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चंस मुझे रेलवे के एग्जाम्स में, NTPC बोल लीजिए, एएलपी बोल लीजिए, या फिर मैं आपको स्टेट एग्जाम्स बोल दूं, SI के एग्जाम्स, कंटिन्यूसली मुझे इस टाइप के क्वेश्चन देखने मिलते रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। एक पुलिस वाला चोर का पीछा करता है, जब चोर दस कदम चलता है तो पुलिस पुलिसकर्मी आठ कदम चलता है। तो मेरे पास दो कैरेक्टर हैं, एक है पुलिस और दूसरा है चोर। क्या बोला गया? जब चोर दस कदम चलेगा, यानी चोर का दस कदम, देखिए दस कदम किसका? चोर का। तो पुलिस कितना चलेगा? आठ कदम, यानी आठ कदम किसका? पुलिस का। कुछ इस तरीके की बात की गई है। फिर क्या बोला है? पुलिसकर्मी के पांच कदम चोर के सात कदम के बराबर हैं। किसके पांच कदम किसके सात कदम के बराबर हैं, इसको ध्यान रखिएगा। अगर मैं पुलिसकर्मी के हिसाब से देखूं तो पुलिसकर्मी के पांच कदम कितने के बराबर है? सात कदम के बराबर है। किसके? चोर के। तो देखिए पुलिस वाले ने चला कितना? आठ कदम। तो क्या मैं यहां से आठ कदम की वैल्यू निकाल सकता हूं? पांच से भाग दे दूंगा, सात बटा पांच इंटू एट, ये किसका आ गया? ये आ गया किसकी वैल्यू? आठ कदम की। पुलिस के आठ कदम चोर के कितने के बराबर होंगे? यहां से मैं लिख सकता हूं अढ़ाई सात छप्पन, फिफ्टी सिक्स अपॉन फाइव किसका? चोर का। अब देखिए आपको क्या करना है, आपने पुलिस के आठ कदम की वैल्यू चोर के टर्म्स में निकाली है, तो इस वैल्यू को उठाकर सिंपल यहां पुट कर दें तो ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स चोर बटा पाँच और RATIO टेन सी, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा RATIO निकालने के लिए, तो ये हो जाएगा फिफ्टी सिक्स चोर RATIO फिफ्टी, तो RATIO कितना निकल कर आएगा, दो से काट लेंगे, ट्वेंटी एट RATIO ट्वेंटी फाइव, ये हो गया पुलिस और चोर का RATIO, यानी option C will be our correct answer. क्या किया मैंने, एक बार फिर से समझ लीजिए। मैंने दोनों को या तो पुलिस पुलिस के टर्म्स में निकाल लो या दोनों को चोर चोर के टर्म्स में निकाल लो, ताकि वो कैंसिल आउट होने में ईजी रहे। इसको ऐसे ही समझ लीजिएगा, ये भी चोर चोर आपस में कैंसिल हो गए। एक पुलिस एक चोर था तो मैं कैंसिल नहीं कर पा रहा था, तो मैंने क्या किया, मैंने दोनों को या तो चोर के टर्म्स में निकाल लिया या मैं दोनों को पुलिस के टर्म्स में निकाल लूंगा। अब इसको अगर मैं आपको पुलिस के टर्म्स में निकाल के बताऊं तो कैसे, देखना मैं यहाँ पर कुछ रब कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि दूसरे तरीके से भी बन सकता है, यानी अदर साइड ट्रांसपोर्ट करके भी मैं ये कर सकता हूँ। ध्यान से देखिएगा, मुझसे क्या बोला गया था, किसके कितने कदम किसके बराबर हैं। तो देखिए पांच कदम पुलिस के पांच कदम चोर के सात कदम के बराबर है, यानी यहाँ से अगर मैं देखूं तो चोर का सात कदम, सात कदम किसका, चोर का, किसके बराबर है, पांच कदम किसके, पुलिस के बराबर है। तो यहाँ से देखिए इसने चला तो दस है ना, तो मैं यहाँ से दस की वैल्यू निकालता हूँ। पहले एक कदम की वैल्यू कितनी निकालूंगा, पाँच बटा सात। तो दस की वैल्यू कितनी निकालूंगा, इधर दस का गुणा कर दूंगा, कितना आएगा, पचास बटा सात। ये किसका, पुलिस का। अब देखिए चोर का दस कदम पुलिस के पचास बटे सात कदम के बराबर है, तो मैं वैल्यू यहाँ पर रख दूंगा आठ पुलिस अनुपात ये कितना रखूंगा, पचास बटा सात। पुलिस से पुलिस कैंसिल, इसको यहाँ गुणा कर लेंगे, आ जाएगा छप्पन अनुपात पचास, RATIO काट लेंगे twenty eight ratio twenty five. देखिए दोनों तरफ से सेम आंसर आता है। तो या तो आप दोनों को पुलिस पुलिस में कन्वर्ट कर लें या दोनों को चोर चोर में कन्वर्ट कर लें, आपको आंसर इजीली मिल जाएगा। मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक स्कूल में एक परीक्षा में सफल और असफल विद्यार्थियों का अनुपात छह अनुपात एक है। देखिए पास और फेल, स्कूल में पास और फेल होता है, तो यहां पर अनुपात क्या है, सिक्स RATIO वन। अब देखिए यदि छह विद्यार्थी सफल हुए होते और सफल हुए होते तो नौ अनुपात एक होता। अब यहां पर ये पहले का था, वो बोल रहा है कि अगर नौ और सफल हो जाते, और सफल होने का मतलब ये जो फेल वाले हैं इसमें से नौ पास हो जाते, इसमें से नौ पास हो जाते तो अनुपात क्या हो जाता, नौ अनुपात एक हो जाता। कब हो जाता, जब फेल में से छह कम हो जाते और पास के पास छह बढ़ जाते। क्या बोला मैंने, पहले RATIO था सिक्स RATIO वन, बाद में हो जाता नाइन RATIO वन। कब, जब छह यहाँ पर छह कम हो जाते और वो छह यहाँ पर बढ़ जाते। आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, देखिए परीक्षा में कुल संख्या कितनी थी, देखिए ये यहाँ पर टोटल की वैल्यू मुझे निकालनी है। टोटल कितना होगा, छह और एक सात का टोटल होगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन याद आ रहा है आपको, मैंने कई बार बता दिया। चलिए यहाँ पर मल्टीप्लाई करिए, छह कम छह, नौ कम नौ, दोनों का अंतर कितना होगा, तीन। यानी मुझे जो वैल्यू मिलेगी वो कितने पार्ट की मिलेगी, तीन पार्ट की मिलेगी। कहाँ से, तो मिलेगी इनके क्रॉस मल्टीप्लाई के माइनस करने पर। अब देखिए एक प्लस है और एक माइनस है, तो ऐसी जब सिचुएशन होती है तो दोनों ऐड हो जाते हैं। तो नौ नाइन सिक्स Fifty four plus six one ज़ा सिक्स, यानी तीन पार्ट की वैल्यू कितनी आ गई? सिक्सटी। तो वन पार्ट की वैल्यू ट्वेंटी, वन पार्ट की वैल्यू ट्वेंटी, तो सेवन पार्ट्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन फोर्टी। और यही तो थे मेरे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, यानी option A will be my correct answer. जिनको डाउट है कि ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे हुआ, प्लीज़ कंसेप्ट वीडियो देखिए, वहां पर मैंने आपको ये समझाया हुआ है। ऊपर वाला RATIO वो रखेंगे जिसका हमको वैल्यू चाहिए, दूसरा RATIO नीचे वाला होगा, और जो भी कम ज़्यादा हुआ होगा संख्या में उसको हम सबसे नीचे रखते हैं, और उसके बाद हम इस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसकी और इसकी या दोनों की इकट्ठी वैल्यू निकाल लेते हैं। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये है हमारा अगला क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट, SSC 2017 में पूछा हुआ। मैं जैसा बता रहा हूं अगर आप वैसा करेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत ही सेकंड का है, बिल्कुल सेकंड्स का क्वेश्चन है, बस आप ध्यान से सुनिएगा। एक सेना चयन प्रक्रिया में चयनित व अचयनित उम्मीदवारों का अनुपात चार अनुपात एक है। तो बेसिकली यहाँ पर भी वही फेल और पास वाली बात हो रही है, पास और फेल RATIO क्या है? फोर ratio वन। क्या बोला गया? यदि नब्बे से कम ने आवेदन किया होता, बीस कम का चयन किया गया था। अगर नब्बे कम होते यानी टोटल में बेसिकली नाइन्टी माइनस करता, तो जो पास वाले हैं उसमें कितने कम हो जाते? बीस कम हो जाते। तो चयनित व अचयनित का अनुपात पाँच अनुपात एक होता, यानी तब ये RATIO फाइव ratio वन होता। प्रक्रिया के लिए कितने उम्मीदवारों ने आवेदन किया था, था का मतलब पहले वाला पूछ रहा है। तो अब यहाँ पर समझिएगा, मैं जो तरीका बता रहा हूँ मैं लगाऊंगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन पर, जिस तरीके से लगाऊंगा उस पर थोड़ा सा ध्यान देना। देखिए यहाँ पर टोटल में नब्बे कम किया गया और यहाँ पर पास में बीस कम किया गया है ना। तो एक बात समझिए, अगर मैं RATIO टोटल और पास का ही लिख लूं तो कैसा रहे, यानी देखिए पास कितने हुए चार, फेल कितने हुए एक, तो टोटल कितने रहे होंगे पांच। यहां दूसरे वाले में पास कितने हुए पांच, फेल कितने हुए एक, तो टोटल कितने रहे होंगे छह। अब यहां पर सुनिएगा, मैं आपसे बोल रहा हूं, मैं लिख रहा हूं RATIO टोटल और पास का। टोटल कितने थे? पहले पांच थे जिसमें से पास कितने हुए चार थे। दूसरी बार में टोटल कितने थे? छह थे, पास कितने हुए पांच हुए। अब यहाँ पर समझिएगा टोटल में कितने कम हुए थे, तो देखिए नब्बे कम हुए थे, तो यहाँ पर लिख दूंगा माइनस नाइन्टी। हालांकि माइनस नाइन्टी लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों जगह कम ही हुए हैं, फिर भी मैं लिख रहा हूँ। फिर पास में कितने कम हो गए तो बीस कम हो गए, तो देखिए माइनस बीस। मैंने आपको बताया जब दोनों जगह कम हो या दोनों जगह बढ़े तो साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ये रहा। अब देखिए मुझे यहाँ से डायरेक्टली जो वन पार्ट की वैल्यू मिलेगी वो फाइव के लिए मिलेगी, तो मैं डायरेक्ट फाइव पार्ट की वैल्यू बताकर टोटल बता सकता हूँ। अब देखिए करना क्या है, तो मुझे यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, देखिए पाँच पंजे पच्चीस, छः चौका चौबीस, चौबीस और पच्चीस का अंतर एक, यानी मुझे जो भी वैल्यू मिलेगी एक पार्ट की वैल्यू मिलेगी। अब यहाँ पर वैल्यू कहाँ से मिलेगी, तो नीचे वाले को मल्टीप्लाई, छः दूनी छः दूनी बारह और जीरो तो एक सौ बीस और ये हो गया नौ पंजे पैंतालीस और जीरो चार सौ पचास। तो चार सौ पचास में से मुझे घटाना है एक सौ बीस, कितना आएगा? ये आ जाएगा तीन सौ तीस। तो अगर एक पार्ट की वैल्यू तीन सौ तीस तो टोटल कितने थे देखिए शुरुआत में? पाँच थे, तो पाँच की वैल्यू कितनी होगी? इसमें उठाकर तीन सौ तीस का गुणा करेंगे, आंसर आएगा सोलह सौ पचास, यानी option A will be my right answer. देखिए मैंने इस लंबे क्वेश्चन को बहुत सिंपल आपको समझाने की कोशिश की है कि कैसे मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का यूज करके यहाँ पर इस तरह के क्वेश्चंस बना सकता हूँ। तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के लिए। जो मैंने इस बार तरीका यूज़ किया वो टोटल और पास के लिए था। ऐसा क्यों किया? क्योंकि क्वेश्चन में मुझे बताया था कि टोटल में नब्बे कम हुए, पास में बीस कम हुए, तो मैंने सोचा क्यों ना RATIO भी वही ले लूँ ताकि टोटल की वैल्यू मुझे डायरेक्ट मिल जाए। तो बस मैंने यही लॉजिक लगाकर इस क्वेश्चन पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन है, एक परीक्षा में चयनित और अचयनित विद्यार्थियों का अनुपात उन्नीस सत्रह था। यदि बारह सौ कम ने आवेदन किया तो आठ सौ कम चयनित होते, तो चयनित व अचयनित का अनुपात एक अनुपात एक होता। कुल कितने विद्यार्थियों ने आवेदन किया था? ये एग्जैक्टली पीछे वाले क्वेश्चन जैसा ही है, दो हज़ार सत्रह में ही पूछा हुआ है। जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन अगर आपको समझ में आ गया हो तो आप इस क्वेश्चन को बहुत आराम से बना सकते हैं। मैं एक छोटा सा हिंट दे देता हूं आपको, पास फेल और आपको यूज करना है टोटल का, तो आप पहले RATIO लिख लें पास और फेल का कितना, उन्नीस सत्रह और एक अनुपात एक। फिर टोटल देख लें यहाँ पर ये टोटल कितना है, तो देखिए टोटल देखेंगे तो आपको पता चलेगा टोटल आएगा थर्टी सिक्स और यहाँ पर टोटल आएगा टू। कोई दिक्कत इसमें मेरे ख्याल से नहीं होगी। चलिए अब क्या करना है, अब हम देखेंगे कि हमारा जो RATIO है वो टोटल और पास का कितना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि बारह सौ कम ने आवेदन किया होता तो आठ सौ कम चयनित होते, यानी बेसिकली माइनस कहाँ कहाँ करना है आपको, टोटल में माइनस करना है और सेलेक्टेड या पास वालों में माइनस करना है। इसलिए मैंने RATIO भी टोटल और पास वालों का ही लिया। पहले टोटल क्या था छत्तीस, पास कितने हुए उन्नीस। इसी प्रकार बाद में टोटल क्या था दो, पास कितने हुए एक। कितने कितने कम हो गए, तो देखिए यहाँ पर बारह सौ कम हुए थे और यहाँ पर आठ सौ कम हुए थे, दोनों कम हुए थे तो माइनस प्लस लगाने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल ले सकते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करके टोटल की वैल्यू आपसे पूछी गई है, यानी एक यहाँ से आप जो भी वैल्यू निकालेंगे उसके बाद आप थर्टी सिक्स की वैल्यू निकाल देंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन याद है आपको, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। चलिए मैं आपको इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको आपके ऊपर छोड़ता हूँ, मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आंसर क्या होगा, ऑप्शन हालांकि आपके सामने है तो मेरे ख्याल से आप इजीली बता देंगे। कोशिश करिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से करें ताकि आपको प्रैक्टिस करते समय ये चीज़ हाथ में बैठे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने बहुत ही आसान, अगर तीन बटा पाँच ऑफ पी, मैं इसको थोड़ा लिख देता हूँ साइड में, तीन बटा पाँच पी बराबर सात बटा दो क्यू बराबर सात बटा पाँच आर, तो आपको निकालना है पी क्यू आर का अनुपात। बहुत सिंपल है, गोल्डन रूल याद है आपको? गोल्डन रूल क्या बताया था मैंने? गोल्डन रूल, गोल्डन रूल मैंने आपको बताया था, अगर A upon X equals to B upon Y equals to C upon Z है, तो हम A ratio B ratio C कितना ले सकते हैं, X ratio Y ratio Z, ये हम ले सकते हैं। पर यहाँ पर बात क्या है कि ऊपर कोई संख्या नहीं होनी चाहिए, कोफिशिएंट्स में कुछ नहीं होना चाहिए। जबकि यहाँ पर देखिए तीन सात सात है, तो क्या करें, ऊपर वाली संख्याओं को गायब करते हैं। कैसे गायब करेंगे, एलसीएम लेकर। किस किस का, तीन सात और सात का एलसीएम कितना होगा, तीन सात सात का एलसीएम होगा ट्वेंटी वन। तो यहाँ पर सबको ऊपर ट्वेंटी वन बना दे। कैसे, अगर मैं इसमें सेवन का मल्टीप्लाई कर दूं, इसमें तीन का मल्टीप्लाई कर दूं और इसमें भी तीन का मल्टीप्लाई कर दूं, तो नीचे भी सेम नंबर से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है कि नहीं। तो चलिए ये हो गया सात इक्कीस, इक्कीस इक्कीस, तीनों में इक्कीस था, कैंसिल आउट हो गया, बचा क्या, पी बटा सात पंजे पैंतीस बचा इक्वल्स टू क्यू बटा तीन दूनी छः बचा इक्वल्स टू आर बटा पाँच दिया पंद्रह बचा। तो मुझे बताइए पी क्यू आर का RATIO क्या होगा, पैंतीस छः पंद्रह, option D will be a right answer. मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, हीरे की लागत उसके वजन के वर्ग के अनुक्रमानुपाती रूप से भिन्न होती है। कहने का मतलब क्या, अनुक्रमाती रूप कहने का मतलब प्रोपोर्शनल होता है। तो बेसिकली यहाँ पर वो बोल रहा है कि हीरे की जो लागत है यानी जो कॉस्ट है वो कैसी है, किसके अनुक्रमाती है, इसके वजन के वेट के वर्ग के क्रमानुपाती है, अनुक्रमानुपाती है। वर्ग मतलब स्क्वायर। बात समझ में आई। अब यहाँ पर समझिए, एक बार यह हीरा एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार के वजन में टुकड़ों में टूट गया। एक अपने पास कोई हीरा था, ये कैसा टूटा, ये कुछ ऐसा टूटा कि इसके चार टुकड़े हुए। कौन कौन से, एक दो तीन चार, और ये इनके वजन के टुकड़े थे। ठीक है, चलिए, तो व्यापारी जब टुकड़े बेचे गए तो व्यापारी को सत्तर हजार रुपए कम मिले, हीरे की मूल कीमत कितनी थी। अब यहां पर एक बात समझिए, टुकड़ों का जो वजन था वो कितना था, एक दो तीन चार, यानी मैं बोल सकता हूं कि टोटल जो वजन होगा वो दस रहा होगा।
भाई सबको जोड़ने पर ही तो इनका वजन आएगा। एक हीरा टूटा एक दो तीन चार में, टोटल पहले वो हीरा कितना रहा होगा? तो एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, टोटल दस वो हीरा रहा होगा। अब यहाँ पर समझिएगा कि जो हीरा टूटा है इसकी जो कीमत है वो कैसे निर्धारित होती है? इसके वजन के वर्ग के हिसाब से। तो अगर इस टुकड़े का वजन वन था तो इसका वर्ग कितना होगा? वन का स्क्वायर वन ही होता है। इसका टू था तो इसका स्क्वायर कितना होगा? फोर होता है। इसका थ्री था तो इसका स्क्वायर कितना होता है? नाइन होता है। और इसका सिक्सटीन होता है। तो इन सबको बेचा जाएगा तो टोटल कितने रुपए मिलेंगे? आपको मिलेंगे तीस रुपए। पहले वाले टुकड़े को एक में, दूसरे वाले को चार में, तीसरे वाले को नौ में, चौथे वाले को सोलह में, सबको बेचोगे तो टोटल कितना मिलेगा? तीस। पर अगर आप इस पूरे हीरे को ही बेच देते तब आपको कितने रुपए मिलते? तब आपको सौ रुपए मिलते। क्यों? क्योंकि वजन दस होता और दस का वर्ग सौ होता है, यानी टुकड़ों में बेचोगे तो नुकसान है और पूरा बड़ा हीरा बेचोगे तो फायदा है। अब यहाँ पर समझिए, क्वेश्चन में बोला गया है व्यापारी को सत्तर हजार रुपए कम प्राप्त हुए। कितने हजार बात की बात, पहले तो ये बताओ ये सौ में बिकता ये तीस में बिकता, बताओ कितना कम हो गया? तो आप बोलोगे सत्तर कम हो गया। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि ये जो सत्तर था यही तो मेरा सत्तर हजार था, ये मेरा सत्तर हजार रुपए कम प्राप्त हुए। तो अगर सत्तर सत्तर हजार की वैल्यू, तो एक की वैल्यू एक हजार, एक की वैल्यू एक हजार, तो पहले हीरा तो सौ का था, तो सौ की वैल्यू कितनी होगी? सौ इंटू एक हजार मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा? एक लाख। यानी पहले हीरा कितने का था? एक लाख का था। बोलिए क्लियर है? क्या हुआ? पहले मैंने देखा टुकड़े कौन कौन से थे, एक दो तीन चार, टोटल कितना हुआ? दस। यानी पहले ये पूरा दस का रहा होगा, बाद में टूटा है। स्क्वायर करेंगे तो इनकी कीमत पता चलती है। स्क्वायर किया, स्क्वायर किया, स्क्वायर किया, टोटल कीमत हुई तीस, और पहले वाले का स्क्वायर किया यानी पूरे हीरे का स्क्वायर किया तो पता चला सौ। यानी आपको बेसिकली सत्तर का नुकसान हुआ, और अगर सत्तर का नुकसान सत्तर हजार के बराबर, तो एक का नुकसान एक हजार के बराबर, तो सौ एक लाख के बराबर, यानी पहले हीरे की कीमत एक लाख रही होगी। मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा बिल्कुल। चलिए आगे चलते हैं। तो ये अगला क्वेश्चन थोड़ा सा मॉडिफाइड है, वैसा ही है, पर आगे आने वाले एग्जाम्स में आपको ऐसे क्वेश्चन देखने के ज़्यादा चांसेस हैं। वैसे तो दिखेंगे ही दिखेंगे, कुछ अच्छे एग्जाम्स में आपको ऐसे क्वेश्चन दिख सकते हैं। क्वेश्चन क्या है देखिए, हीरे की कीमत उसके वजन के वर्ग के साथ अनुक्रमाती रूप से भिन्न होती है। वही बात, कॉस्ट जो है वो कैसी है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? वेट के स्क्वायर के, यानी जो भी वेट होगा उसका स्क्वायर के हिसाब से उसकी कीमत चेंज होगी। ठीक है, हीरे तीन भागों में टूटा है जिसका वजन दो अनुपात तीन अनुपात सात है। एक हीरा है मेरे पास, ये कुछ ऐसा टूटा है कि तीन टुकड़े हुए दो अनुपात तीन अनुपात सात में।
वो बोल रहा है यदि हीरे तीन भाग में टूटा होता जिसका वजन एक अनुपात एक अनुपात दो होता तो अतिरिक्त चार हजार का नुकसान होता। यानी अगर ये हीरा ऐसे ना टूटकर तीन दूसरे हिसाब से टूटा होता, कैसे, एक अनुपात एक अनुपात दो में टूटा होता, तो यहां पर इसको अतिरिक्त यानी एक्स्ट्रा कितने का नुकसान होता, एक्स्ट्रा चार हजार का नुकसान होता। तो हीरे की वास्तविक कीमत क्या है? बिल्कुल चलिए निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पहले यहाँ पर टोटल देख लेते हैं, दो तीन पाँच पाँच और सात बारह, यानी यहाँ पर हीरा बारह का रहा है और इसको जोड़ेंगे तो चार। तो आपको ये समझना होगा पहले तो कि हीरा या तो चार का होगा या बारह का होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता कि एक ही हीरा चार का भी हो और बारह का भी हो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनके वजन को इक्वल करेंगे, क्योंकि हीरा तो एक ही था ना। तो देखिए चार को बारह बनाना आसान है या बारह को चार, तो हम सभी जानते हैं चार को बारह बनाना ज्यादा आसान है। कैसे, गुणा तीन। जैसे ही गुणा तीन करूंगा तो ये RATIO भी तीन से गुणा होंगे होंगे और गुणा करने पर क्या आएगा, तो गुणा करने पर यह हो जाएगा तीन अनुपात तीन अनुपात छः। तो अब मुझे एक बात यहाँ पर क्लियर हो गई, क्या हीरा जो है वो एक्चुअली बारह का है। अगर आपने उसको दो अनुपात तीन अनुपात सात में तोड़ा और आपने उसको तीन अनुपात तीन अनुपात छः में तोड़ा, तो यहाँ पर आपको इस तोड़ने पर आपको चार हजार का एक्स्ट्रा नुकसान होगा। अब चार हजार का एक्स्ट्रा नुकसान तब होगा जब आप बेचोगे। बेचोगे किस हिसाब से, इनके वजन के वर्ग के हिसाब से। तो चलिए पहले वजन का वर्ग निकाल लेते हैं। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ, और सात का स्क्वायर कितना होता है, फोर्टी नाइन। सबको जोड़ेंगे तो बताइए कितना आएगा, ये आएगा सिक्सटी टू, यानी ये सिक्सटी टू में बिकेगा। अब यहाँ पर देखते हैं तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ, इस तीन का स्क्वायर नौ, छः का स्क्वायर छत्तीस, सबको जोड़ेंगे कितने में बिकेगा, चौवन में। तो देखिए यहाँ पर ये 62 में बिकता, ये 54 में बिकता, तो कुल मिलाकर कितना कम हो गया, तो आप बोलेंगे आठ कम हो गया। आठ की कीमत या आठ की वैल्यू चार हजार, तो आठ की वैल्यू चार हजार, तो एक की वैल्यू पाँच सौ, और अगर एक की वैल्यू पाँच सौ तो हीरा पूरा कितने का बिकता, बारह का नहीं, 144 का बिकता। बताया ना कॉस्ट जो है वो वेट के स्क्वायर के हिसाब से होती है। इसका वेट अगर 12 था तो इसकी कीमत कितनी होगी, 144 होगी। तो अगर एक की वैल्यू 500 तो 144 की वैल्यू इंटू कर देंगे ना 500 इससे, ये कितना आएगा, ये हो जाएगा बहत्तर हजार। तो ये होगी मेरी इस हीरे की कीमत। Option B will be a right answer. मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया लॉजिक क्या था। एक सिंपल सा लॉजिक याद रखिएगा, वेट दोनों का इक्वल होना चाहिए। अगर एक ही हीरा दो बार टूट रहा है तो भी तो उसका वेट इक्वल ही होना चाहिए, टोटल वेट तो इक्वल ही होना चाहिए। बस उतना कर दीजिए, बाकी जो हम पहले कर रहे थे वही अभी भी कर रहे हैं। मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, x cube minus y cube ratio x square plus x y plus y y square का अनुपात दिया है पाँच अनुपात एक, और दूसरा x square minus y square ratio x minus y equals to seven ratio one दिया हुआ है। आपसे पूछा है two x ratio three y की वैल्यू। SSC 2015 मेंस का क्वेश्चन है ये। वैसे तो बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है, बस आपको कुछ फॉर्मूले पता होना चाहिए। X cube minus y cube का फॉर्मूला अगर आपको पता है तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। क्या फॉर्मूला होता है? ये होता है x minus y into x square plus x y plus y square, ये इसका फॉर्मूला होता है। नीचे RATIO यानी बटे लगा लेता हूँ, और नीचे क्या दिया है तो ये दिया है x square plus x y plus y square, और इसका RATIO उसने दिया है फाइव RATIO वन। तो अब आपको सिंपल दिख रहा होगा कि ये पोर्शन और ये पोर्शन कैंसिल हो जाएगा, यानी एक्स माइनस वाई की वैल्यू आपको सीधी सीधी फाइव दिख रही है। इसको देखते हैं, थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं। X square minus y square की फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, x plus y into x minus y upon x minus y नीचे इक्वल्स टू RATIO क्या दिया सेवन RATIO वन, और एक्स माइनस वाई से एक्स माइनस वाई कैंसिल, तो यहाँ से आपको क्या मिल गया x plus y equals to seven. दोनों को जोड़कर एक्स की वैल्यू निकाल दें, माइनस करके वाई की वैल्यू निकाल दें। एक्स अपॉन वाई की जो वैल्यू आएगी वो कितनी होगी, वो होगी सात चार बारह और दो यानी सॉरी हाँ बारह दो यानी सिक्स RATIO वन। बोलिए क्लियर? पर ये आंसर मुझसे पूछा ही नहीं गया, मुझसे क्या पूछा गया टू एक्स थ्री वाई, तो ठीक है टू एक्स थ्री वाई निकाल देते हैं। टू इंटू एक्स यानी थ्री अपॉन सॉरी एक्स यानी six, two into six upon three into y का मतलब वन था, ये कैंसिल होगा, दो से दो दूनी चार, तो four ratio one will be my answer, यानी option A will be my correct answer. तो मेरे ख्याल से इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। तो देखिए ये है हमारा अगला क्वेश्चन। ऐसा क्वेश्चन हम एक बना चुके हैं, वहां पर A ratio B ratio C पूछा हुआ था, यहाँ पर one by A one by B और वन बाई सी पूछ लिया है। मेथड में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, ध्यान से देखिए। ए प्लस बी को क्या मैं सेवन एक्स बोल सकता हूँ? देखिए RATIO है ना सेवन सिक्स फाइव, तो मैं इसको सेवन एक्स सिक्स एक्स और फाइव एक्स बोल सकता हूँ। तो ए प्लस बी क्या है, सेवन एक्स है। इसी प्रकार बी प्लस सी क्या है, तो इसको मैं सिक्स एक्स बोल सकता हूँ। और सी प्लस ए क्या है, तो इसको मैं फाइव एक्स बोल सकता हूँ। बोलिए क्लियर है? अब देखिए मुझे a plus b plus c की वैल्यू ट्वेंटी सेवन पता है। अगर मैं इन तीनों इक्वेशंस को ऐड कर दूं तो मुझे टू ए मिलेगा, टू बी मिलेगा और टू सी मिलेगा। टू को कॉमन ले लूँ, a plus b plus c equals to ये कितना हो जाएगा, सात चार बारह छः अट्ठारह एक्स, काट लेंगे इसको, ये नौ बचेगा। और a plus b plus c की वैल्यू मुझे ट्वेंटी सेवन पता है, तो मैं यहाँ पर रख रहा हूँ twenty seven equals to nine into x, nine से कटेगा तीन बार में, तो एक्स की वैल्यू तीन मुझे मिल गई।
चाहिए किसकी वैल्यू थी, one by A, one by B, one by C. हालांकि अभी मुझे मिला नहीं है, पर ध्यान से देखिए ए प्लस बी की वैल्यू एक्स जैसे ही थ्री रखता हूँ तो कितनी आएगी, twenty one. B plus C की वैल्यू जैसे ही एक्स की वैल्यू थ्री रखूँ, छः तिया अट्ठारह, और सी प्लस ए कितना हो जाएगा, पंद्रह। बोलिए क्लियर। और A plus B plus C की वैल्यू ट्वेंटी सेवन तो मुझे पता ही है। एक एक करके अगर मैं वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दूं तो मुझे इजीली मिलता जाएगा। देखिए ए प्लस बी ट्वेंटी वन है, अगर ये हिस्सा ट्वेंटी वन है तो सी कितना होगा, माइनस कर लेना, सी की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। इसी प्रकार बी प्लस सी अट्ठारह है, देखिए बी प्लस सी अगर अट्ठारह है तो इस अट्ठारह को ले आके माइनस करेंगे, किसकी वैल्यू मिलेगी, ए की। ए की कितनी होगी बताइए, नाइन हो जाएगा। बोलिए क्लियर है। इसी प्रकार अगर मैं सी प्लस ए देखूं तो पंद्रह है, देखो सी प्लस ए अगर ये पंद्रह है तो मुझे यहाँ से बी की वैल्यू मिल जाएगी, उधर ले जाकर माइनस कर देंगे, कितना आएगा देखिए पंद्रह अगर मैं यहाँ से माइनस कर दूं तो वन टू ट्वेल्व आएगा। बोलिए क्लियर है। तो अब मुझे यहाँ से RATIO किस किस का पूछना है, one by A ratio one by B ratio one by C, तो one by nine ratio one by twelve ratio one by six. LCM ले लेंगे ऐसी सिचुएशन में, नौ बारह छः का एलसीएम थर्टी सिक्स होता है, थर्टी सिक्स के लिए into four into four into three into three into six into six, thirty six thirty six thirty six आपस में कैंसिल, चार एकम चार, तीन एकम तीन, छः एकम छः, चार अनुपात तीन अनुपात छः, यही मेरा सही आंसर होगा। गलती से भी नौ बारह छः पर टिक लगा के मत आ जाना। यहाँ पर आपसे one by A one by B one by C की वैल्यू पूछी थी, तो मैंने one by A one by B one by C की वैल्यू निकाली है, एलसीएम लिया, चार तीन छः आया और यही मेरा सही आंसर होगा। तो चलिए अब आगे चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या बोला है, एक बटा पंद्रह अनुपात एक बटा दस अनुपात एक बटा नौ के अनुपात में एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे के सिक्के एक बटुए में हैं, जिनकी कुल कीमत चौंतीस दशमलव पाँच है। दस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करें। देखिए आपको ये जो एक बटा पंद्रह अनुपात एक बटा दस अनुपात एक बटा नौ दिया हुआ है, ये किसका अनुपात है, तो ये सिक्कों का अनुपात है, यानी उनकी संख्या है। ये कीमत कितनी है, चौंतीस दशमलव पाँच। आपको याद है मैंने आपको क्या समझाया था कि कभी भी जब भी सिक्के हमें दिए हों तो एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे के अगर हमारे पास सिक्के हैं तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर दो चीज़ चेक करते हैं, एक है नंबर और एक है वैल्यू। अगर मैं नंबर की बात करूं तो नंबर्स का उसने RATIO दिया है कितना, एक बटे पंद्रह अनुपात एक बटे दस अनुपात एक बटे नौ। वहीं अगर मैं आपसे पूछूं कि वैल्यू कितनी है तो देखिए टोटल वैल्यू उसने चौंतीस दशमलव पाँच दी है और ये टोटल में दिया है। तो देखिए वही बात हो गई कि संख्या का जो RATIO है वो दिया हुआ है और टोटल वैल्यू में दिया हुआ है। तो क्या करना है, सबसे पहले RATIO से मुझे वैल्यू पर आना पड़ेगा, पर उसके लिए पहले मुझे इस RATIO को भी ठीक करना पड़ेगा। ये एक बटा पंद्रह, एक बटा दस, एक बटा नौ, एलसीएम बोलिए, एलसीएम आएगा नब्बे, और नब्बे आने का मतलब इधर छः का गुणा, इधर नौ का गुणा और इधर दस का गुणा, तो ऊपर भी सेम करना पड़ेगा।
ये छः से, ये नौ से और ये दस से। तो ये नब्बे ये नब्बे ये नब्बे आपस में कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या? छः अनुपात नौ अनुपात दस। इसका मतलब एक रुपए के सिक्स एक्स सिक्के हैं, पचास पैसे के नाइन एक्स सिक्के हैं और दस पैसे के टेन एक्स सिक्के हैं। वैल्यू पर कैसे आएंगे? तो देखिए मैंने आपको बताया था एक रुपए बनाने के लिए कितने सिक्के चाहिए होंगे? एक। एक रुपए बनाने के लिए कितने सिक्के चाहिए होंगे? दो। एक रुपए बनाने के लिए कितने सिक्के चाहिए होंगे? दस। तो यहाँ पर डिवाइडेड बाय वन करेंगे, यहाँ डिवाइडेड बाय टू करेंगे और यहाँ डिवाइडेड बाय टेन करेंगे। ये कितना आएगा? तो ये सिक्स एक्स ही आएगा। ये कितना आएगा? ये नाइन एक्स बाई टू हो जाएगा और ये टेन बाई टेन तो ये वन एक्स हो जाएगा। और इन सबको जोड़ने पर मुझे कितना मिलना चाहिए? Thirty four point five. इसको अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी? देखिए अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा पूरा तो मुझे एक्स की वैल्यू मिलेगी थ्री। मैं पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, स्पेस भी कम है, टाइम भी कम है, तो आप सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ईजी है, कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है। एक्स की वैल्यू थ्री आएगी और जैसे ही एक्स की वैल्यू थ्री आ गई तो उसने मुझसे क्या पूछा है? दस पैसे के सिक्कों की संख्या, दस पैसे के कितने सिक्के थे? तो देखिए टेन एक्स थे ना, अभी अभी अपन ने RATIO ठीक करके क्या बोला था, टेन एक्स, और एक्स की वैल्यू अगर तीन है तो ten into three is thirty, यानी दस पैसे के कितने सिक्के थे? तीस सिक्के थे। Option B will be a correct answer. इस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिएगा, एक्स की वैल्यू थ्री आई, और अगर एक्स की वैल्यू थ्री नहीं आती है तो दोबारा करिएगा, आपने कहीं कोई गलती की होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने, एक कार्यालय में कर्मचारियों की कुल संख्या का पाँच बटे आठ हिस्सा पुरुष है। अब देखिए पाँच बटा आठ हिस्सा कहने का मतलब क्या होता है कि अगर पाँच बटा आठ पुरुष है तो टोटल होंगे आठ, जिसमें से पांच होंगे मेल। बोलिए क्लियर है? तो बताइए फीमेल कितनी होंगी? तो आप इजीली बता सकते हो फीमेल कितनी होंगी, तीन होंगी। तो बस इसी चीज़ के डेटा को या इसी छोटी मोटी जानकारी को हमको यूज़ करना है। कैसे? देखिए मेल कितने हैं, पाँच बटा आठ। फिर उसने बोला बाकी महिलाएं हैं, यानी मैं मान लूंगा कि टोटल आठ हैं, जिसका पाँच बटा आठ, जिसका पाँच बटा आठ मेल है, यानी कितने, पाँच मेल है, तीन फीमेल है। ये मेल हो गए और ये फीमेल हो गए। बोलिए क्लियर? आगे बढ़ते हैं, क्या बोला है, पुरुषों की संख्या का दो बटा पाँच, पुरुषों की संख्या कितनी थी, पाँच, इसका दो बटा पाँच, पाँच का दो बटा पाँच कितना आएगा, दो। ये कौन है, ये गैर तकनीकी हैं, गैर तकनीकी यानी नॉन टेक्निकल हैं ये। तो मुझे बताइए टेक्निकल वाले कितने होंगे? तो देखिए पाँच में से दो अगर नॉन टेक हैं तो बच्चे तीन टेक्निकल होंगे। आगे क्या बोला गया है, जबकि महिलाओं का दो बटा तीन हिस्सा तकनीकी है। अब देखिए महिलाएं कितनी थी, तीन, महिलाओं का दो बटा तीन निकालिए, महिलाओं का दो बटा तीन कितना आएगा? दो, तो बचा कितना? एक। ये नॉन टेक्निकल है, ये जो एक बचा ये नॉन टेक्निकल है, बाकी ये भी टेक्निकल थे और ये भी टेक्निकल थे। सवाल क्या पूछा गया वो पढ़ लेते हैं। कर्मचारियों की कुल संख्या का कितना हिस्सा तकनीकी कर्मचारी है? देखिए टोटल कितने तकनीकी हैं, ये तीन भी तकनीकी हैं, ये दो भी तकनीकी हैं, तो टोटल पांच तकनीकी हैं। और टोटल कर्मचारी कितने? आठ, यानी आठ में से पांच, तो पांच बटा आठ हिस्सा, यानी option C will be a right answer. बहुत ही इजी क्वेश्चन था, SSC 2018 में पूछा गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान से पढ़िएगा। एक परिवार में एन लोग थे, इस परिवार में प्रति माह चावल का खर्च परिवार के लोगों की संख्या का वर्ग का पांच गुना है। संख्या जितनी भी थी उसके वर्ग का पांच गुना से अनुक्रमाती रूप अनुक्रमाती है। बेसिकली चावल का खर्च यानी राइस का जो खर्च है वो अनुक्रमाती है, यानी प्रोपोर्शनल है किसके, जो भी संख्या थी उसके वर्ग का पांच गुना। जो लिखा वो क्लियर हुआ। चावल का जो भी खर्च था वो अनुक्रमाती है, किसके अनुक्रमाती है? संख्या के वर्ग का पांच गुना। बोलिए क्लियर। अब आगे पढ़ते हैं। अगर बड़े बेटे ने परिवार छोड़ दिया तो प्रतिमाह 95 केजी चावल की खपत में कमी आई, एन का मान ज्ञात करें। यानी बेसिकली आपको ये निकालना है कि परिवार में पहले कितने लोग थे। अब यहाँ पर समझिए, नई खपत के हिसाब से अगर मैं आपसे बोलूं एक आदमी चला गया तो अब तो एन माइनस वन हो गए, पर फॉर्मूला तो वही रहेगा, स्क्वायर इसका भी करना पड़ेगा और पाँच से गुणा इसे भी करना पड़ेगा। अब ये नई वाली राइस की खपत है तो यहाँ पर ये कितना कम हो गया, 95 केजी कम हो गया। तो मैं इसको ऐसा बोल सकता हूँ कि फाइव एन स्क्वायर और five into N minus one का स्क्वायर में अंतर आपको कितना देखने मिलेगा, 95 केजी का। तो पाँच कॉमन लेके डिवाइड कर दें तो N square minus N minus one का whole square equals to ninety five divided by five, यहाँ से आपको मिल जाएगा उन्नीस। इसको एक्सपैंड कर लें, N square minus N square minus one plus twice of N equals to nineteen. N square से N square cancel, minus one plus कर लीजिएगा इधर, टू एन इक्वल्स टू twenty, तो एन की वैल्यू टेन, यानी पहले परिवार में दस लोग थे। Simple question. अब यहाँ पर इसको ध्यान से सुनिएगा, ये जो अभी अभी मैंने आपको ये पूरा इक्वेशन करके बताया, इसको मैं दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकता था। कैसे? जैसे ही मुझे n minus N minus one equals to ninety पता चला, N square minus N minus one का whole square equals to ninety, बस मैं यहीं से देख के एन की वैल्यू बता सकता था। कैसे? देखिए आपके पास दो संख्याएं हैं जो कि आजू बाजू की हैं, एन और एन माइनस वन, जस्ट दोनों आजू बाजू की संख्या है ना। अगर एन को मैं पाँच बोलूंगा तो एन माइनस वन को चार बोलूंगा, अगर इसको मैं पचास बोलूंगा तो इसको फोर्टी नाइन बोलूंगा। जस्ट ये आजू बाजू की दो संख्याएं हैं।
इन दो संख्याओं का अंतर, सॉरी, इन दो संख्याओं के वर्गों का अंतर हमेशा एक विषम संख्या होती है। आप किन्हीं भी दो नंबर्स को ले लें जो कि आजू बाजू के हैं, फॉर एग्जाम्पल बारह तेरह ले लें, ग्यारह दस ले लें, कोई भी दो आजू बाजू की संख्या ले लें, उनके वर्गों का आप अंतर निकालें तो जो अंतर निकलेगा वो एक ऑड नंबर निकलता है, यानी विषम संख्या निकलती है। अब ये ऑड नंबर, ये विषम संख्या कौन से नंबर की विषम संख्या है, ये मुझे बताता है कि बड़ी संख्या कौन सी है। बात समझिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। उन्नीस, उन्नीस कौन से नंबर की विषम संख्या है? अगर मैं आपसे बोलूं पहली विषम संख्या तो आप बोलेंगे एक, दूसरी विषम संख्या तीन, तीसरी विषम संख्या पांच, चौथी विषम संख्या सात। इसी प्रकार अगर मैं आपसे पूछूं उन्नीस कौन से नंबर की विषम संख्या है, तो आपको पता चलना चाहिए कि ये दसवें नंबर की विषम संख्या है, टेंथ नंबर की। तो इनमें से जो बड़ा नंबर होगा ना वो दस ही होगा। बड़ा नंबर कौन होगा? एन या एन माइनस वन, एन। तो यहाँ से एन की वैल्यू सीधा सीधा आप दस भी निकाल के ऑप्शन बी टिक करके निकल सकते थे। ये एक दूसरा तरीका है। इसको जब मैं आपसे नंबर सिस्टम डिटेल में डिस्कस करूंगा, नंबर सिस्टम, तब भी मैं आपको अच्छे से बताऊंगा कि इस टाइप की चीज़ें या ये बेसिक नॉलेज हमारा इस टाइप की सिचुएशन में कितना ज़्यादा काम आता है। जैसे ही मुझे ये दिखा, मैं सीधा n equals to ten पर टिक लगा के आगे बढ़ सकता था, और ये कोई शॉर्टकट भी नहीं था, ये तो कंसेप्ट था। तो ये सब चीज़ें हम नंबर सिस्टम में और सीखेंगे। फिलहाल के लिए इसको इतना ही समझिए। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन, या कहूँ हमारे आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए हमारे आज का आखिरी क्वेश्चन क्या है। एक इंजन बिना किसी वैगन से जुड़े 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंजन और वैगन वाला कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है इसमें बच्चों को, तो आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा, सारा कंफ्यूजन हट जाएगा। उसने बोला है कि एक इंजन है जो कि बिना वैगन के, यानी पीछे अगर कोई डब्बे ना लगे हों तो ये 24 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है। फिर उसने बोला ट्रेन की गति में कमी इंजन से जुड़े वैगन की संख्या के वर्गमूल के अनुक्रमाती रूप अनुक्रमाती होती है। बेसिकली उसने क्या बोला कि गति में कमी, गति में कमी यानी स्पीड में जो कमी आएगी, डिक्रीज होगा, वो किसके अनुक्रमाती होगा? अंडर रूट, वर्गमूल किसके? वैगन की संख्या के, यानी नंबर ऑफ वैगन्स कितने जुड़े हैं उसके अंडर रूट के अनुक्रमाती होगा। तो ये बात आपको समझ में आई। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जब चार वैगन जुड़े होते हैं तो इसकी गति 20 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है। देखिए पहले कितनी थी 24, अब कितनी हो गई 20। मुझे बताइए कितनी कम हुई, क्योंकि आपको जो इक्वेशन दी है वो स्पीड के लिए नहीं दी है, वो स्पीड में कमी कितनी हुई उसके लिए दी है। तो देखिए स्पीड में कमी हुई है 4 की, पहले 24 थी अब 20 हो गई। और ये क्यों हुई है? ये अनुक्रमाती है किसके? अंडर रूट वैगन कितने जुड़े हैं, 4 जुड़े हैं। तो अभी आप बस इसको इतना ही समझिए, आगे बढ़ते हैं।
इंजन अधिकतम वैगन कितनी संख्या लेकर चल सकता है? देखिए अधिकतम वैगन की संख्या पूछा है। अब मुझे बताइए अधिकतम वैगन कैसे चले पता चलेंगे? मैं यहाँ पर वैगन जोड़ते जाऊं, जोड़ते जाऊं, जोड़ते जाऊं, डब्बे जोड़ते जाऊं, और एक समय ऐसा आएगा कि इतने डब्बे जुड़ गए कि ये ट्रेन अब चल ही नहीं पा रही है। तो जब चल ही नहीं पा रही है तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ स्पीड जीरो हो गई? तो पहले स्पीड थी 24, अब आपने कर दी जीरो, आपने कितनी कम कर दी? तो आप बोलेंगे मैंने 24 की 24 कम कर दी। पहले कितनी कम हो रही थी? पहले 4 कम हो रही थी, अब आपने कितनी कम कर दी? पूरी 24 की 24 कम कर दी। मैंने 24 क्यों कम की? क्योंकि मैं तो बस ये चाहता था इंजन रुक जाए ताकि मैं आखिरी वाले एक डब्बे को हटाऊं और धीरे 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 ये चलती रहे, हौले हौले चलती रहे। तो जब ये हौले हौले चलती रहेगी तो इसका मतलब वही इसकी अधिकतम संख्या होगी। एक और डब्बा लगाया तो ये रुक गई, अगर ये आखिरी डब्बा हटाया तो ये चलने लगी, यानी अब जो संख्या है वो इसकी अधिकतम संख्या है। तो मैंने कोशिश की कि यार ये ट्रेन कब तक एकदम रुक ही जाए। तो देखिए पूरी 24 की 24 स्पीड अगर मैं ख़त्म कर दूं, पूरी गिरा दूं 24, तब मुझे पता चलेगा कि कब ट्रेन रुकेगी। चलिए इन दोनों इक्वेशंस का मैं RATIO निकाल लेता हूँ। RATIO क्या आएगा? Four upon twenty four equals to under root four upon under root wagon. One six square कर लेना, one upon thirty six equals to four upon wagon, wagon इधर फोर उधर, wagon equals to one forty four. कैसे? Wagon fourteen sorry four into thirty six कितना होता है? वन फोर्टी फोर होता है। तो वैगन की संख्या वन फोर्टी फोर आ गई। पर ध्यान रखिएगा ये वो वैगन की संख्या है जहां पर डिक्रीज इन स्पीड पूरा का पूरा 24 हो जा रहा है, पूरी की पूरी 24 की स्पीड खत्म हो गई, यानी अब ट्रेन हो गई है जीरो पर। जीरो पर कहने का मतलब अब ये ट्रेन नहीं चल रही। तो मुझे बताइए अगर आपने 144 डब्बे लगा दिए तो ट्रेन तो चलना ही बंद हो जाएगी ना। तो अधिकतम कितने ये चला सकती है? तो एक डब्बा हटा दीजिए, यानी 143 तक ये चला सकती थी। आंसर होगा 143। बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मेरे ख्याल से आपको ये सेशन पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। चलिए आज का सेशन यहीं तक, मिलते हैं आपको अगले सेशन में एक नए चैप्टर के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके मुझे बताइए आपको सेशन कैसा लगा, एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू, जय हिंद।